Hey guys, good morning. कैसे हैं आप लोग? आपका मोस्ट वेलकम हमारे session में। क्या मैं लाइव हो चुका हूँ? बस एक बार मुझे कंफर्म कर दीजिएगा। जी हाँ। क्या तो कैसे हैं आप लोग? I hope कि आप अच्छे होंगे, अपना ख्याल रख रहे होंगे और खूब पढ़ाई कर रहे होंगे। दोस्तों शुरू करते हैं अपना session current affairs का। आरआरबी पीओ नोटिफिकेशन हमारी आ चुकी है और आपको पता है कि आपके पास अब एक टारगेट है क्रैक करने का, ठीक है। तो अपनी तैयारियों को आप ऐसे करें अच्छे से, और जो भी आपको परेशानी दिक्कत है वो हम लोग हैं यहाँ पे आपका दूर करने के लिए। तो ध्यान से बस पढ़ते रहें, अच्छा अपॉर्चुनिटी है बढ़िया आपके लिए, और पहली अपॉर्चुनिटी इस साल की आपके सामने है। दोस्तों शुरू करते हैं अपना session. आवाज़ आवाज़ आ रही है ठीक से? हालांकि मेरा हेडफोन मेरे पास में ही है तो आवाज़ तो आनी चाहिए ठीक से फिलहाल। चलो दोस्तों, ये हमारी थ्योरी क्लास है। तो Unacademy पर स्पेशल क्लास मेरी जो होती है वो होती है रोज डेली टेन टेन पर, और इस क्लास में हम लोग करते हैं current affairs का एमसीक्यूज, एमसीक्यूज, ठीक है। और टाइमिंग डेट की बात करें, फॉर एग्जांपल आज सेवन्थ है, तो 7 जून टेन टेन पर आपको इसका एमसीक्यूज मिलेगा ऑन the Unacademy special पे। दोस्तों आगे बढ़ते हैं। तो आज हमारा पहला सेगमेंट कौन सा है? फर्स्ट सेगमेंट। तो आज का हमारा पहला सेगमेंट है रैंकिंग रिपोर्ट और इंडिसेस। रैंकिंग रिपोर्ट और इंडिसेस जो हमेशा की तरह होता है, ठीक। आइए देखते हैं कौन सी इन्फॉर्मेशन दोस्तों यहाँ पे आपके लेकर आए हैं। तो पहली इन्फॉर्मेशन जो आपके लिए हम लेकर आए हैं दोस्तों, उसमें क्या बोला गया है? ओईसीडी, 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 ठीक। ओईसीडी का global plastic outlook policy scenario to 2060, global plastic use to triple by 2060। देखिए दोस्तों, ओईसीडी का मतलब आप समझते हैं, organisation of economic cooperation and development. Organisation of economic cooperation development एक काफी इंपॉर्टेंट संस्था है, पेरिस में उसका हेडक्वार्टर है। तो ओईसीडी ने अपनी रिपोर्ट निकाली है, global plastic outlook policy scenario to 2060, यानी कि मतलब 2060 में ग्लोबल लेवल पे हम प्लास्टिक क्या, क्या यूज करने वाले हैं, ठीक है। Global plastic outlook policy scenario to 2060, global plastic use to triple by 2060, यानी ग्लोबल, ग्लोबल प्लास्टिक का यूज जो है वो ट्रिपल हो जाएगा 2060 तक। ये रिपोर्ट आई है, पूरी इंफॉर्मेशन आपको दिखाते हैं। देखिए दोस्तों, तो हमारी पहली इंफॉर्मेशन देखिए क्या बोला गया। तो ओईसीडी ने अपनी रिपोर्ट रिलीज की है। रिपोर्ट का नाम क्या है? Global plastic outlook policy scenario to 2060, ठीक है। तो मतलब ओई global plastic outlook policy scenario to 2060, ठीक। और इसमें क्या बोला गया? इसमें बोला गया है कि which state that the global plastic waste set to almost triple by 2060 due to the economic and the population growth. यानी 2060 तक जो प्लास्टिक हम यूज करते हैं वो ट्रिपल टाइम हो जाएगा due to economic and the population growth.
ट्रिपल टाइम हो जाएगा 2060 तक, ठीक है। कितना हो जाएगा आइए आपको दिखाते हैं। पहली इंफॉर्मेशन OECD की रिपोर्ट है, नाम है global plastic outlook policy scenario 2060। और यहाँ क्या बोला गया, 2060 तक प्लास्टिक का कंजम्पशन यूज जो है मतलब वो ट्रिपल हो जाएगा, ठीक है। अब देखिए, the report estimate that the OECD countries will double their plastic use. मतलब जो OECD कंट्रीज हैं, जो इनके मेंबर हैं, ये अपना प्लास्टिक यूज डबल करेंगे। While sub-Saharan Africa and the Asia are expected to have the largest increase. और वहीं एशिया की बात करें, एशिया और सब सहारन अफ्रीका ये लोग और ज़्यादा यूज करेंगे। एवरेज थर्ड टाइम बोल रहा है ना, थर्ड टाइम, तो OECD कंट्री क्या बोल रहा है कि हम लोग कम करेंगे बेसिकली यूज, इसका बढ़ाएंगे। मेनली सब सहारन कंट्री, अफ्रीका वाली कंट्री और एशिया कंट्री, ये लोग ज़्यादा इसका प्रोडक्शन बढ़ाएंगे, ये कह रहे हैं, ठीक है। हालांकि ये पढ़ना नहीं है आपको, ये गलत समझना है आपको, ठीक है। मेन मुद्दा आपका वही है 2060 और ट्रिपल, ये यही पढ़ना है आपको। अब देखिए, according to the report the annual production of the fossil fuel based plastic is set to top 1.2 billion ton by 2060। Simple भाषा में, सिंपल भाषा में देखिए क्या बोला गया, आपको बस इतना पढ़ना इतना बोला मैं। 2060 तक हमारे देश में जो प्लास्टिक है इसका प्रोडक्शन 1.2 बिलियन टन हो जाएगा। 2060 तक हमारे देश में प्लास्टिक का प्रोडक्शन 1.2 बिलियन टन हो जाएगा भाई। इतना पढ़, जितना मैं टिक करूँ उतने पढ़ना केवल, ये सब पढ़ने होते नहीं आपको ये सब, ठीक। आगे देखिए, the absence of the new policy to curb the level of the pollution will result in an increase in the global plastic consumption from four home. अब क्या बोला गया, यानी 2019 में हमारे पूरे वर्ल्ड में प्लास्टिक का प्रोडक्शन 460 मिलियन मैट्रिक टन था, ठीक, 460 मिलियन मैट्रिक टन, जो 2060 आते आते कितना हो जाएगा, 1.2 बिलियन मैट्रिक टन। ये देखो, ये है एक इंफॉर्मेशन तुम्हारी है। फिर समझ लो, 2019 में तक हमारे देश, हमारे पूरे वर्ल्ड में 460 मिलियन मैट्रिक टन प्लास्टिक का प्रोडक्शन था, जो कि 2060 आते आते कितना हो जाएगा, 1.2 बिलियन मैट्रिक टन हो जाएगा। यही बोला गया ना, 1.2 बिलियन 60 तक। देख लो, यही डेटा तुम पढ़ना है बस, तो तुम्हारे एग्जाम के लिए जरूरी है, इतना पढ़ना है बस, ठीक है। मैं बाद में कंपाइल कर दूंगा इसे, क्या पढ़ना है हमको, ठीक है। तो ये हो गई पूरी इन्फॉर्मेशन दोस्तों। तो अब हमें पढ़ना क्या है, फिर देखो एक बार, इतनी बड़ी इन्फॉर्मेशन में कहाँ से हम चीज़ें क्रैक करें। देखिए पहली बात दोस्तों, पहला पॉइंट आपको ये पढ़ना है कि OECD जो हमारा है, इसके O E, O E C D, sorry, OECD, आपको इसके बारे में स्टैटिक इन्फॉर्मेशन रखनी है। स्टैटिक का मतलब इसका हेडक्वार्टर कहाँ पे, कितने मेंबर कंट्रीज हैं। दूसरा पॉइंट आपको याद रखना है रिपोर्ट का नाम, कि रिपोर्ट का नाम क्या है। नाम क्या है दोस्तों? तो global plastic outlook policy scenario 2060 किसने रिलीज किया? तो ओईसीडी ने किया, सिंपल सी बात है, ठीक। फिर क्या पढ़ना है आपको दोस्तों यहाँ पे देखो, या हम ये बोल रहे हैं कि मतलब 2060 तक जो हमारा प-, प्लास्टिक का जो यूजेज है वो ट्रिपल हो जाएगा, थ्री टाइम हो जाएगा, प्रोडक्शन एंड यूज थ्री टाइम हो जाएगा, ठीक है। अब थ्री टाइम कितना, थ्री टाइम कितना, 1.2 बिलियन टन, 1.2 बिलियन टन तक हो जाएगा। और 2019 में कितना था ये, 460 मिलियन टन था, मिलियन मैट्रिक टन था, और ये 2060 तक 1.2 बिलियन मैट्रिक टन हो जाएगा। यही पॉइंट आपको पढ़ना है बस दोस्तों। ये पॉइंट क्लियर जो मैं बोल रहा हूं आपसे, बहुत ध्यान से देखिएगा, जितना बोलूं उतना ही पढ़ना है आपको, ठीक है। अब देखिए दोस्तों, अबाउट द ओईसीडी, तो ओईसीडी का एस्टेब्लिशमेंट है थर्टीएथ सितंबर 1961, इसका हेडक्वार्टर पेरिस फ्रांस में है। सेक्रेटरी जनरल है Mathias Cormann and member country 38 member country इनके हैं, ठीक है, देख लीजिएगा। दुनिया भर के सारे अमीर देश इनके मेंबर हैं, 38, ठीक। वैसे इंडिया भी इसका मेंबर है वैसे देखा जाए तो, ठीक है दोस्तों। तो पूरी जितना मैंने बोला है उतना पढ़ेंगे आप लोग, तो आपकी पूरी इंफॉर्मेशन क्लियर हो जाएगी, आपको चीज़ें याद भी रहेंगी, फालतू पढ़ना नहीं है आपको। आगे बढ़ते दोस्तों, बात करते हैं नेक्स्ट इन्फॉर्मेशन की। देखिए अब यहाँ पर हम क्या बात करने वाले हैं। मैं जब विद्यार्थी था तो मुझे सबसे ज्यादा बेकार ये लगती थी रैंकिंग, सबसे बेकार। देखिए दोस्तों अब हम क्या बात करने वाले हैं, हम बात करने वाले हैं द एशिया यूनिवर्सिटी रैंकिंग 2022, चार Indian institute in top 100, ISC Bengaluru rank highest at the forty second number. यानी दोस्तों हम लोग क्या बात करने वाले हैं, हम टाइम्स की बात करने वाले हैं। तो टाइम्स की हायर एजुकेशन रैंकिंग आ चुकी है एशिया लेवल की, केवल एशिया लेवल की, हम उसकी बात करने वाले हैं, ठीक। हम उसकी बात करने वाले हैं केवल, सुनना बहुत ध्यान से दोस्तों। देखो हम क्या बात करने वाले हैं, Times higher education Asia university ranking 2022। देख लो फिर, टाइम्स की हायर एजुकेशन रैंक आई है, लेकिन केवल एशिया लेवल की, केवल एशिया लेवल की। तो Times higher education Asia university ranking was release by the Times higher education, ठीक है। तो एशिया लेवल की आई है। मैंने क्या बोला, अगर आप टॉप 100 की बात करेंगे, टॉप 100 की, तो टॉप 100 में भारत के इस बार 4 कॉलेज या इंस्टीट्यूशन या यूनिवर्सिटीज हैं, ये बड़ी अच्छी बात है, 100 में 4। अगर आप 200 की बात करेंगे तो 200 में सेवनटीन, सेवनटीन, 200 में 17 होंगे।
ठीक है, किसने और इंडिया लेवल पे टॉप किसने किया, इंडिया में टॉप किसने किया, तो वो है आपको कौन सा, I I S C Bengaluru, I S C Bengaluru. एक बार देखो दोस्तों यहाँ फिर से एक बार, तो चार Indian institution in top hundred, I S C Bengaluru rank highest India and global level पे, मतलब एशिया लेवल पे फोर्टी सेकंड नंबर पे है। आपको दिखाते हैं पूरी इंफॉर्मेशन। देखिए दोस्तों, देखिए क्या बोला गया, the Indian Institute of Science continue to the best institute of the country, Bharat में नंबर एक पर, लेकिन अगर हम बात करते हैं पूरे एशिया लेवल पे तो ये फोर्टी सेकंड नंबर पे है, ये बयालीसवें नंबर पे है दोस्तों, ठीक है, ध्यान देना। आगे बढ़ते हैं। अच्छा, इसके बाद देखो, इसके बाद आपका J S S academy of higher education and research, ये पहली बार आया लिस्ट में और ये सिक्सटी फाइव नंबर पे है, ठीक। जेएसएस नोएडा, हाँ, सिक्सटी फाइव नंबर पे है। आईआईटी रोपड़ आपका सिक्सटी एट नंबर पे है एंड आईआईटी इंदौर आपका एटी सेवन नंबर पे है। यही टॉप फोर है दोस्तों, मतलब ये हंड्रेड में टॉप फोर यही है। पहला आईएससी बेंगलोर, दूसरा जेएसएस, तीसरा आईआईटी रोपड़ और चौथा आपका आईआईटी इंदौर। इनकी रैंक आपके सामने लिखी हुई है, आराम से याद करिएगा। It is most most important point आज का, आज का, आज का, ठीक है, ध्यान देना, एग्जाम में जरूर क्वेश्चन बनेंगे यहां से, ठीक। आगे बढ़ते हैं, देखिए तो India was the third most represented country behind Japan and the mainland China. मतलब दोस्तों जितनी रैंकिंग हुई है नंबर के हिसाब से भारत तीसरे नंबर पे। सबसे ज्यादा इंस्टीट्यूशन जो आए हैं रैंक में, पहले नंबर पे जापान है, नंबर टू पे चाइना है, नंबर थ्री पे इंडिया है, ठीक है। तो इंडिया के इकहत्तर इंस्टीट्यूशन आए हैं रैंक में, इकहत्तर कैसे आए हैं, जैसे मैंने क्या बोला, टॉप हंड्रेड में फोर है, दो सौ में आपके सेवनटीन है, वैसे करके टोटल इकहत्तर इंस्टीट्यूशन भारत के यहाँ पे मिले हैं आपको, ठीक है। और देखिए तो seventeen Indian universities top the list of the under top two hundred जो मैं बोल रहा था, है ना, दो सौ। तो seventeen Indian universities top the list under top two hundred, तो ये देख लीजिएगा। अभी मैं कंपाइल करता हूँ, चिंता मत करिए, ठीक है। आगे बढ़ते हैं गाइस, देखिए तो ये आपके टॉप फोर यूनिवर्सिटीज अंडर हंड्रेड की हम बात करें तो आईएससी बेंगलुरु, जेएसएस, आईआईटी रोपड़ और आईआईटी इंदौर, इन सब की रैंक आपको याद करनी पड़ेगी दोस्तों, ठीक है। एग्जाम में कैसे क्वेश्चन बन सकता है। तो टॉप हंड्रेड में चार और टॉप टू हंड्रेड में सेवनटीन, ठीक है। बाकी आपका आईआईटी गांधीनगर है, अलगप्पा यूनिवर्सिटी, ये सब याद नहीं करना, छोड़िए सब, इतना बस कर लो कि टॉप टू हंड्रेड में सेवनटीन है, ठीक है दोस्तों, इतना पढ़ लीजिए, पूरा पढ़ भी नहीं पाएंगे। तो ये हमारी इंफॉर्मेशन थी। एक बार इसे कंपाइल करते हैं, हमें क्या पढ़ना है दोस्तों, ठीक है। देखो पहली बात क्या है, टॉप हंड्रेड में कितने, चार, टॉप टू हंड्रेड में कितने हैं, सेवनटीन, और टोटल कितने आए हैं बेटा, टोटल कितने आए हैं, टोटल आए हैं सेवेंटी वन ना, तभी भारत तीसरे नंबर का देश है, तीसरे नंबर का, ठीक। अगर हम बात करते हैं भारत में नंबर एक पर, तो आई I S C Bengaluru है।
लेकिन अगर हम बात करते हैं ग्लोबल लेवल पे तो ये फोर्टी सेकंड नंबर पे है, ठीक। इसके अलावा दोस्तों एक काम करना आपको क्या, आपको इनकी रैंक याद रखनी है। जेएसएस की 65 है और जेएसएस पहली बार लिस्ट में आया नाम इसका, और आईआईटी रोपड़ 68 नंबर पे है और आईआईटी इंदौर 87 नंबर पे है। इनकी भी रैंक आपको याद रखनी पड़ेगी, ठीक है दोस्तों। तो ये सब पॉइंट हमारे हो गए हैं और कुछ हमें पढ़ने नहीं है इसमें, ठीक है। चलिए, तो ये हमने आपको सारी बातें बता दी दोस्तों, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। तो हमारे पास दो information back to back report और इंडिसेस की थी। यहाँ से एग्जाम में क्वेश्चन जरूर बनेगा, आप लोग आराम से पढ़ लीजिएगा जितना मैंने बताया, जिस तरीके से मैंने बताया उस तरीके से। हाँ, आगे बढ़ते हैं और बात करेंगे आपसे नेक्स्ट सेगमेंट की हमारे। तो हमारा दूसरा सेगमेंट आज का, जो बात हम कर रहे हैं अपॉइंटमेंट और रिजाइन पर। दोस्तों पहली इंफॉर्मेशन हमारे सामने, यहाँ पर हम क्या बात करने वाले हैं, भारत सरकार ने अप्रूव कर दिया है अपॉइंटमेंट ऑफ द किसका, देखो यहाँ पे पहला नाम है ए मणि मेखलई, फीमेल है ये, Ajay Kumar Srivastava and Swaroop Kumar Saha as the MD of the UBI, IOB and Punjab and Sind bank, ठीक है दोस्तों। यानी तीन सरकारी बैंकों के एमडी की हम बात कर रहे हैं, तीन सरकारी बैंक, एक यूनियन बैंक ऑफ इंडिया, एक इंडियन ओवरसीज बैंक और एक आपका पंजाब एंड सिंध बैंक। इन तीनों बैंकों के न्यू एमडी के बारे में हम बात कर रहे हैं, ठीक है दोस्तों। देखिए पहली इंफॉर्मेशन, तो Union Bank of India, Indian Overseas Bank and Punjab and Sind Bank, इनके नए एमडी इनको मिल रहे हैं, ठीक है। देखिए अब क्या पहला पॉइंट, तो ए मणि मेखलई, ए मणि मेखलई ये अपॉइंट हुई हैं MD of the Union Bank of India for three years. तो यूनियन ए मनी मेखलई कैसे याद करेंगे दोस्तों, यूनियन मतलब क्या हुआ, आप इस तरह समझ लो, यूनियन मतलब ग्रुप होता है। तो एक लेबर के ग्रुप ने क्या ढूंढा, मणि ढूंढी। मणि का मतलब क्या होता है, एक पत्थर, अमूल्य पत्थर होता है ना मणि। तो यूनियन ने मणि ढूंढी, ऐसे याद कर लो। तो ए मणि मेखलई ये पॉइंट हुई है MD of the Union Bank of India for three years, तीन साल का इनका टेन्योर रहेगा पर, ठीक है, देख लीजिएगा। और देखिए दोस्तों next, Canara bank executive director थी पहले ये, तो मतलब ए मनी मेखलई कौन थी, ये केनरा बैंक में ये थी एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर थी, ठीक है। अब ये, ये क्या करेंगी, ये यूनियन बैंक ऑफ इंडिया में बनेगी एमडी। इन्होंने राजकिरण राय जी को रिप्लेस किया था, ठीक है। अ, नवीन सर एक्चुअली कल की बात ही नहीं है, अ, ये बात हमने पंद्रह बीस दिन पहले ही कर ली थी, जब बैंक बोर्ड ब्यूरो नाम दिया था तो हमने पहले ही पढ़ा रखा है इसको, है ना। बैंक बोर्ड ब्यूरो ने नाम दिया था, आई थिंक पंद्रह बीस दिन पहले की बात है, हम पहले ही पढ़ चुके हैं इसको, है ना। देखिए तो केनरा बैंक के एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर जो है, जो है Mani Mani Mekhlai replace by replace to Rajkiran Rai ji, ठीक है। मतलब यूनियन बैंक ऑफ इंडिया की दोस्तों हम बात कर रहे हैं, तो पहले इसके एमडी कौन थे, राजकिरण राय जी थे। तो इनको रिप्लेस किसने किया है, मनी मेखलाई जी ने। और ये पहले क्या थी, केनरा बैंक की एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर थी, ठीक है। और देखिए Mani Meklai become the first women MD of the Union Bank of India, और ये पहली महिला एमडी बनेगी।
क्या रुक गया क्या कौन क्लास? ठीक है, यार तो ओके ठीक है, चलिए। अब मेरी वीडियो दिखनी नहीं थी मुझे, अभी दिखना शुरू हुई है। चलो वापस आते हैं। तो हाँ, तो यहाँ पे दोस्तों ये बात हमने कर ली, आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट पॉइंट। देखिए अब यहाँ क्या बोला गया, अजय कुमार श्रीवास्तव ये एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर हैं, कहाँ पे? इंडियन ओवरसीज Bank में। इन्हीं को अपॉइंट कर दिया गया अपने ही Bank के लिए MD and the CEO for the bank for the three years, यानी तीन साल के लिए सबको अपॉइंट किया गया। और ये पार्थ प्रतिम सिंह गुप्ता को रिप्लेस करने वाले हैं, ठीक है। तो ये पार्थ प्रतिम गुप्ता सिंह गुप्ता को रिप्लेस करेंगे। तो अजय कुमार श्रीवास्तव ये इंडियन ओवरसीज Bank में ही थे, है ना, और ये अब रिप्लेस, अब ये, ये बन, ये बन रहे हैं एमडी सीईओ, ये रिप्लेस कर रहे हैं पार्थ प्रतिम सिंह गुप्ता जी को, ठीक है। तीसरी इंपॉर्टेंट, Swaroop Kumar Saha is appointed as the head of the Punjab and Sind Bank and Saha replace S Krishnan को रिप्लेस करेंगे, ठीक है। तो कौन कौन रिप्लेस हो रहा है ये भी याद कर लेना, क्योंकि हम बात कर रहे हैं पब्लिक सेक्टर Bank की, ठीक है। तो कौन कौन रिप्लेस हो रहा है ये भी इंफॉर्मेशन आपको याद होनी चाहिए, ठीक है। तो पहली इंफॉर्मेशन देख लें फिर से एक बार। तो अगर हम बात करते हैं मणि मेखलई जी की, तो ये एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर थी केनरा Bank में। अब ये यूनियन Bank ऑफ इंडिया की एमडी बन रही है तीन साल के लिए, और इन्होंने राज किरण राज को रिप्लेस किया, ठीक। और ये पहली महिला एमडी बन रही है यूनियन Bank ऑफ इंडिया की। नंबर टू, अजय कुमार श्रीवास्तव, ये, ये इंडियन ओवरसीज Bank में ही क्या थे, ईडी थे, मतलब एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर थे, और अब ये एमडी सीईओ बन रहे हैं। ये रिप्लेस करेंगे पार्थ प्रतिम सिंह गुप्ता जी को। और तीसरे स्वरूप कुमार शाह, ये पंजाब एंड सिंध Bank में बन रहे हैं, एमडी सीईओ बन रहे हैं, और ये रिप्लेस करेंगे एस कृष्णन जी को। तो इतनी इन्फॉर्मेशन आपके सामने दोस्तों देखिए।
आगे बढ़े, अगर हम बात करें तो पंजाब एंड सिंध Bank ने अभी अनाउंसमेंट किया था कि इनके MD CEO S Krishnan to retire from the role with effect from the thirty first में, आपको याद होगा, है ना, तो ये देख लीजिएगा थोड़ा सा। और हम अगर बात करें Ashwani Bhatia State Bank of India MD, इन्हें सेबी में होल टाइम मेंबर अपॉइंट किया गया है, ठीक है। तो ये सारे पॉइंट हम पढ़े हुए दोस्तों, आगे बढ़ते हैं और अब बात करते हैं अपने नेक्स्ट सेगमेंट की, जो कि बैंकिंग, फाइनेंस और इकोनॉमी को लेकर होगा। तो हमारी पहली इंफॉर्मेशन आपके सामने दोस्तों, देखिए इस न्यूज़ को ध्यान से पढ़िएगा, ठीक है। क्या लिखा हुआ है, State Bank of India general insurance company launch new health insurance vertical. इसका मतलब क्या हुआ दोस्तों, देखिए बहुत ध्यान सुनिएगा। अगर हम बात करते हैं इंश्योरेंस सेक्टर की, इंश्योरेंस, ठीक, तो हमारे देश में इंश्योरेंस दो पार्ट में डिवाइड है। एक आपका है लाइफ इंश्योरेंस जो मैं हमेशा बोलता हूं, और एक आपका है जनरल इंश्योरेंस, जनरल इंश्योरेंस, ठीक है। जनरल इंश्योरेंस, लाइफ का मतलब हमारे लाइफ का इंश्योरेंस जो एल आई सी करती है। जनरल मीन्स हमारे बाइक का, हमारे कार का, हमारे ऑफिस का, इन सब का। दुनिया भर में तीन इंश्योरेंस होते हैं, एक हेल्थ होता है, ठीक, लेकिन हमारे देश में हेल्थ को रखा गया कहां पे, इसमें रखा गया, जनरल रखा गया। तो इसीलिए State Bank of India general insurance company क्या लॉन्च कर रही है, हेल्थ इंश्योरेंस लॉन्च करने जा रही है। नाम क्या होगा, संजीवनी। आपको यहां पे दिखाई पड़ रहा संजीवनी दोस्तों, संजीवनी। ध्यान सुनना, it is very very important information, थोड़ा कॉन्सेप्चुअल चीज मैं बता रहा हूं आपको। तो State Bank of India general insurance company ने, State Bank of India general insurance company ने अप, अपने मतलब एक नया प्रोडक्ट लॉन्च कर दिया है फॉर द हेल्थ इंश्योरेंस, नाम होगा संजीवनी। ध्यान से मेरी बात देखिएगा, ठीक है दोस्तों। State Bank of India general insurance company ने लॉन्च किया नया हेल्थ इंश्योरेंस वर्टिकल, नाम देखो यहाँ मेंशन नहीं है, तो संजीवनी नाम है इसका, संजीवनी, याद रखना इस चीज को, संजीवनी, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, इसका ऑब्जेक्टिव क्या है, तो देखो अब ये कॉन्सेप्ट वाली बात है। इसका ऑब्जेक्टिव ये है कि मतलब हमारे ऐसे शहर जो टीयर थ्री टीयर फोर है, मतलब छोटे मोटे शहर है, वहां पर अपना हेल्थ इंश्योरेंस पॉलिसी सेल करना, यही इसका मतलब है। तो कुछ पढ़ना नहीं है आपको इसमें, ठीक है, अगर आप ध्यान से पढ़ोगे वही इसका मतलब है, ठीक। तो बस यही है, देख लो दोस्तों, कहने का मतलब State Bank of India general insurance company अपना एक नया प्रोडक्ट लॉन्च कर रही है, एसबीआई हेल्थ इंश्योरेंस, और इसका नाम होगा संजीवनी होगा नाम इसका, ठीक है। इतना पढ़ लीजिए बस आप लोग। चलिए आगे बढ़ते हैं। State Bank of India general insurance company, ठीक, एस्टैब्लिशमेंट ईयर 2009, हेडक्वार्टर मुंबई में इसका ही है। प्रकाश चंद्र कांडपाल इसके एमडी सीईओ हैं एंड टैगलाइन भी इस कंपनी की है, सुरक्षा और भरोसा दोनों, सुरक्षा और भरोसा। Sir difference between the life insurance and health insurance, मैंने क्या बोला आपसे, हमारे देश में health insurance comes under in the general insurance, हमारे देश में हेल्थ इंश्योरेंस क्या मानते हैं, ये जनरल में आता है हमारा, और लाइफ इंश्योरेंस लाइफ इंश्योरेंस हमारा, ठीक है, ये हमारे देश में है और ऐसा कहीं नहीं है, ठीक है। चलिए दोस्तों आपको याद होगा HDFC Ergo General Insurance Company has announced to launch pay as you drive program. मतलब कि HDFC Ergo का अगर आप इंश्योरेंस लेते हैं for the vehicle, for the car one, तो जितनी आप कार चलाएंगे उतना आपको प्रीमियम देना आपके इंश्योरेंस पॉलिसी पर। ये पॉइंट है, देख लीजिएगा, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं दोस्तों, नेक्स्ट पॉइंट की बात करेंगे। ये भी आपका, ये हालांकि आपका रिपोर्ट और रैंकिंग वाली इंफॉर्मेशन में आना चाहिए था। देखिए दोस्तों क्या इंफॉर्मेशन है, भारत का डिजिटल पेमेंट में रीच 10 ट्रिलियन डॉलर बाई 2026। फोन पे और बीसीजी की रिपोर्ट आई है, वहां बोला गया। दोस्तों आपको याद होगा, आ, कुछ दिन पहले, कुछ लास्ट ईयर की बात है, लास्ट ईयर हमने आपको पढ़ाया था कि फोन पे, फोन पे पल्स रिपोर्ट निकालने वाला है। आपको शायद याद होगा, यहाँ मेंशन भी है, आप देखो यहाँ पे पल्स, तो ये वही है, ये फोन पे पल्स और बीसीजी कंबाइंड रिपोर्ट है। क्या बोला जा रहा है कि भारत में डिजिटल पेमेंट जो है ये 2026 तक 10 ट्रिलियन डॉलर पहुंच जाएगी, इतना बड़ा ये सेक्टर बन जाएगा। आइए बात करते हैं इसके बारे में। देखिए दोस्तों क्या लिखा हुआ है, ध्यान सुनना। तो क्या लिखा हुआ है, digital payment in India US dollar 10 trillion opportunity by PhonePe in collaboration with the Boston Consulting Group. सुनो फिर से, यानी कि एक रिपोर्ट आई है, रिपोर्ट का टाइटल क्या है, digital payment in India 10 trillion dollar opportunity, ठीक है, यहां तक। और ये रिलीज ने किया है, फोन पे ने किया है और बीसीजी मतलब बॉस्टन कंसल्टिंग ग्रुप ने किया है। इन्होंने क्या बोला दोस्तों कि value of the digital payment, मतलब ऑनलाइन के, ऑनलाइन बात हम कर रहे हैं, in India is expected to increase three fold, तीन गुना, from the current 3 trillion dollar to 10 trillion dollar by 2026। यानी कि इस कहने का मतलब क्या, कहने का मतलब राइट now, मतलब अगर हम बात करें तो राइट now हमारे यहाँ डिजिटल जो पेमेंट हम करते हैं वो 3 ट्रिलियन डॉलर का है, और 26 तक कितना ही हो जाएगा, 10 ट्रिलियन। हाँ तो ये हो सकता है अगर आज के टाइम पर 3 ट्रिलियन डॉलर है तो 26 तक ये 10 हो सकता है, बिल्कुल हो सकता है, ठीक है। देखिए दोस्तों तो 10 ट्रिलियन डॉलर की हम बात कर रहे हैं, है 26 तक, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे दोस्तों क्या बोला गया है, अब जो डिजिटल पेमेंट है all constitute nearly 65% of all payment by 2026, यानी 2026 में जो भी हम पेमेंट करेंगे ऑनलाइन ऑफलाइन, ऑनलाइन ऑफलाइन, उन सब में 65% जो पेमेंट होगा वो होगा थ्रू डिजिटल पेमेंट, और जितना बच जाएगा वो होगा आपका कैश पेमेंट। यानी 26 तक देश में सारे पेमेंट हैं 65% पेमेंट ऑनलाइन हो जाएंगे हमारे सारे सारे, ठीक है। अच्छा और देखिए, और जो अभी कितना 40% है देश में, ये 65 हो जाएगा, ठीक। और क्या बोला गया दोस्तों, UPI adoption will surge from 35% in 21 to 75% in the next 5 years. मतलब हमारे देश में यूपीआई का जो यूज है हमारे देश की टोटल पॉपुलेशन में केवल 35% करती है, और 26 आते, 26 क्यों 5 साल बोला गया है ना, अभी क्या चल रहा है हमारा, ठीक है, और अगले पांच सालों में इसका यूज 75% पॉपुलेशन करना शुरू कर देगी, ये भी आपसे बोला गया है। तो ये पॉइंट काफी बड़ा है, इंपॉर्टेंट भी है, ठीक है, देख लीजिएगा। आपको हम दिखाते हैं, फिर कंपाइल कर देंगे। देखिए और क्या बोला गया, UPI saw about 9 times transaction volume increase in the past 3 year, increasing from 5 billion transaction in 19 to about 46 billion transaction in 22. मतलब देखो क्या बोला गया कि फाइनेंशियल ईयर 19 यानी 18-19 में हमारे देश में यूपीआई ट्रांजैक्शन कितना था, केवल 5 बिलियन का था, और ये फाइनेंशियल ईयर 21-22 आते आते कितना हो गया, 46 बिलियन हो गया। तो मतलब तीन सालों में, तीन सालों में यूपीआई में 5 बिलियन की ग्रोथ आई है ट्रांजैक्शन। ये भी एक इन्फॉर्मेशन आपको दी जा रही है, ठीक है। अब देख लो पूरी इन्फॉर्मेशन आराम से, फिर से एक बार हम क्या बात कर रहे हैं, तो हम बात कर रहे हैं दोस्तों फोन पे और बॉस्टन कंसल्टिंग ग्रुप की एक, एक रिपोर्ट आई है जिसमें क्या बोला गया कि भारत में डिजिटल पेमेंट जो है ये आपका 2026 तक 10 ट्रिलियन डॉलर हो जाएगा, 10 ट्रिलियन डॉलर हो जाएगा, ठीक है। और अच्छा, अब क्या बोला गया देखिए यहाँ पे, तो बोला गया कि digital payment will constitute nearly 65% of all payment by 26, यानी जो 26 तक भारत में जितने भी पेमेंट होते हैं कैश और ऑनलाइन, तो ऑनलाइन 65% हो जाएगा जो भी 40% है। और यूपीआई की बात करें तो टोटल पॉपुलेशन जो हमारी है उसमें 35% यूजर्स हैं यूपीआई के, जो अगले 5 सालों में 75% हो जाएंगे, ठीक है। और क्या बोला गया देखिए यहाँ पे, UPI saw about 9 time transaction volume increase in the past 3 years, इसका मतलब increasing from 5 billion transaction in 19 about 46 billion transaction in 22, ठीक है। एक पॉइंट हमारा ये। आगे बढ़ते हैं, फोन पे, फोन पे एस्टैब्लिशमेंट 2015, हेडक्वार्टर बेंगलुरु एंड सीईओ समीर निगम जी हैं इसके सीईओ, ठीक है। दोस्तों अगर हम ध्यान से देखें, अब according to NPCI, UPI India's flagship digital payment platform has recorded 5.58 billion transaction worth rupees 9.83 trillion in April 2022। यानी अप्रैल का यूपीआई का डेटा हमने आपको यहाँ पे दिया हुआ है दोस्तों, ठीक है। यानी हमारे देश में यूपीआई से जो ट्रांजैक्शन हुआ था, अगर हम उसके वॉल्यूम की बात करें तो वॉल्यूम 5.58 बिलियन ट्रांजैक्शन बिलियन, और इसकी हम वैल्यू, वैल्यू की बात करें तो वैल्यू इज 9.83 ट्रिलियन। इसे याद कर लीजिएगा, ठीक है। मैंने आपसे वैसे ही बोला हुआ है कि आपके पास पर मंथ का ये होना चाहिए, जैन का, फरवरी का, मार्च का, अप्रैल का, सबका होना चाहिए, ठीक है। इसे याद कर लीजिएगा दोस्तों। आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं और अब बात करेंगे अपने नेक्स्ट इन्फॉर्मेशन की।
और नेक्स्ट इन्फॉर्मेशन क्या है हमारा, कोटक इन्वेस्टमेंट एडवाइजर्स, ये क्या है दोस्तों? तो कोटक इन्वेस्टमेंट एडवाइजर्स ये कोटक महिंद्रा Bank की सब्सिडरी है, ये कोटक महिंद्रा Bank की सब्सिडरी है। इसने लॉन्च किया है इन्वेस्टमेंट प्लेटफॉर्म कोटक चेरी। अब इसका मतलब दोस्तों क्या होता है, जैसे आपको याद होगा हमने आपको पढ़ाया था एक Bank के बारे में, उस Bank ने भी लॉन्च किया था कुछ अपना ऐसा ही प्लेटफॉर्म जिसके थ्रू आप क्या कर सकते हो, कंसल्ट कर सकते हो। कुछ मनी था, H D F C money याद है ना, सेम ऐसे ही है। तो कहने का मतलब कोटक महिंद्रा Bank ने आपके लिए, आपके लिए हमारे लिए अपना एक चैटबॉट लॉन्च किया, नाम क्या है, कोटक चेरी, जो कि आपको एडवाइस करेगा आपको पैसे अपने कहाँ पे निवेश करने चाहिए, आपको अपने पैसे कहाँ पे निवेश करने चाहिए। कोटक चेरी नाम है इसका, ठीक है। देखिए दोस्तों, तो कोटक चेरी ये क्या है, क्या लिखा है, a one stop curated open architecture investment management. देखो तुम्हें इतना टफ पढ़ना ही नहीं, तुम्हें इतना टफ पढ़ना ही नहीं है, सिंपल भाषा में समझो। Has been introduced by the Kotak investment adviser. ये क्या बेटा, ये कोटक महिंद्रा Bank की सब्सिडरी है, यानी मेन कोटक महिंद्रा Bank है, इसके अंडर में काम करती सब्सिडरी कोटक इन्वेस्टमेंट एडवाइजर। इसने लॉन्च किया क्या, कोटक चेरी। अब इसका मतलब क्या है, लिखा है आर्किटेक्चर इन्वेस्टमेंट मैनेजमेंट प्लेटफॉर्म। देखो इसका मतलब नहीं, investors can choose from a diverse range of the offering other than choose manufactured by Kotak group companies with assistance. तो इसका मतलब क्या है, कोटक चेरी पर आपको डिफरेंट डिफरेंट फंड्स मिल जाएंगे। भाई कोटक महिंद्रा Bank भी अपने म्यूचुअल फंड बेचता है, हर Bank बेचते हैं, मैंने खरीदा हुआ है एच डी एफ सी का। तो क्या बोला गया है कि चेरी प्लेटफॉर्म पर केवल आपको कोटक महिंद्रा के प्रोडक्ट नहीं मिलेंगे, आप डिफरेंट डिफरेंट प्रोडक्ट भी खरीद सकते हो, ये बोला गया है बस, और कुछ नहीं इसमें, ठीक है। सॉरी दोस्तों, आई होप कि आपको ये इन्फॉर्मेशन क्लियर है, what is the meaning of Kotak Cherry. तो कोटक चेरी क्या काम करेगा, तो एक प्लेटफॉर्म है, वर्चुअल प्लेटफॉर्म, ऑनलाइन प्लेटफॉर्म, ये आपको एडवाइस करेगा कि आपको अपने पैसे कहाँ पे निवेश करने चाहिए, किस टाइम पर, बस सिंपल उसलिए है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। About the Kotak Mahindra Bank, establishment year 2003, headquarter Mumbai Maharashtra, MD CEO Uday Kotak and tagline let's make money simple. ठीक है दोस्तों, आगे बढ़ते हैं। अब ये हमारा एक सेगमेंट कंप्लीट बैंकिंग फाइनेंस और इकोनॉमी का, यानी रिपोर्ट और इंडिसेस, अपॉइंटमेंट डिजाइन और फिर बैंकिंग फाइनेंस की बात हमने की। अब हम बात करने वाले हैं आपसे एग्रीमेंट और एमओयूज की, जहां पर पहली इंफॉर्मेशन आपके लिए दोस्तों क्या देखिए यहाँ पे, तो Blue Dart signed UNFCCC climate neutral, neutral now pledge. अब ये दोस्तों क्या समझिए मेरी बात को, यूएनएफसीसीसी क्या है, ये वही कन्वेंशन है जो सी ओ पी ट्वेंटी सिक्स कराई थी इस बार। मतलब हमारे पूरे वर्ल्ड में चाहे सी ओ पी ट्वेंटी सेवन हो, ट्वेंटी एट हो, U N F triple C करवाती है, ठीक है। इसका ऑब्जेक्टिव क्या है कि मतलब कार्बन न्यूट्रल बनना। जैसे इंडिया ने क्या बोला हुआ है कि हम टू जीरो सेवन जीरो तक कार्बन न्यूट्रल बनेंगे, है ना।
ब्लू डार्ट हमारे देश की कंपनी, एक लॉजिस्टिक कंपनी जो बेसिकली कोरियर के लिए आनी आती है। तो ब्लू डार्ट ने ज्वाइन कर लिया है U N F triple C के क्लाइमेट न्यूट्रल नाउ प्लेज को। इसका मतलब, इसका मतलब ब्लू डार्ट अब जो काम करेगा वो पूरी तरीके से मतलब क्या होगा, वो, अ, कार्बन फ्री होगा, मतलब है ना। देखिए क्या है पूरी इंफॉर्मेशन यहाँ पे ध्यान से देखिए दोस्तों। ब्लू डार्ट का नाम हम सब जानते हैं, ये इंडियन लॉजिस्टिक कंपनी है। इसने रिसेंटली साइन किया है क्लाइमेट न्यूट्रल नाउ। देखो ये क्या है, क्लाइमेट न्यूट्रल नाउ एक तरह का क्या है, एक तरह की प्लेज है, कसम है। Climate neutral now by the United Nation Framework Convention on the Climate Change. United Nation Framework Convention on the Climate Change, एक तरह की प्लेज है मतलब। तो ब्लू डार्ट जो हमारे देश की कंपनी है उसने कसम खाई है क्लाइमेट न्यूट्रल नाउ में कि भाई वो जो काम करेगी वो करेगी फॉर मतलब कि अपने, अपने काम में धीरे धीरे मतलब वो कार्बन का उत्सर्जन कम करेगी, ठीक है। देखिए the purpose is to reduce the ambitious C O two target and the company's long term goal which will reduce green house gas emission to net zero by 2050। तो ग्रीन हाउस गैस एमिशन का जो हमारा टारगेट है वो है 2050 का। तो इसीलिए मतलब कि हम लोग अभी से काम कर रहे हैं कि ये लक्ष्य हम प्राप्त कर सकें 2050 तक ग्रीन हाउस गैस का जो एमिशन उसमें। नवीन शर्मा सर ने बोला विद्या माँ कसम, लेकिन फिर डिलीट कर दिए। विद्या माँ, विद्या नाम कोई है क्या क्लास में यहाँ पे? तो नवीन सर को माँ से बुरा लग गया शायद। हाँ चलिए कोई बात नहीं सर, होता है सर। दोस्तों हम क्या बात करें फिर सुन लो, फिर सुन लो आराम से। ब्लू डार्ट एक्सप्रेस एक लॉजिस्टिक कंपनी है हमारी, जिसने, जिसने United Nation Framework Convention on Climate Change के क्लाइमेट न्यूट्रल नाउ पर टिक कर मतलब, अ, साइन कर दिया है। तो इसका मतलब होता है एक तरह कसम कि भाई हम जो काम करेंगे अब वो काम हमेशा हमारा कार्बन फ्री के लिए होगा देश में, पूरे वर्ल्ड में, ठीक है। तो ये आपके सामने क्लाइमेट न्यूट्रल नाउ, इसे भूल मत जाना भाई, क्लाइमेट न्यूट्रल नाउ, यही तुमको ध्यान देना है केवल, यहाँ पे एग्रीमेंट साइन हुआ, ठीक है तुम्हारा। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब क्या क्या बोला गया, इसका ऑब्जेक्टिव ये है कि जो पूरे दुनिया ने मिलके माना है कि ग्रीन हाउस गैस जो होती हैं उनका एमिशन हम 205 तो खत्म कर देंगे, तो उस राह में ये पहला कदम है, ये बोला जा रहा है, ठीक है आपसे। और देखिए यहाँ पे तो क्लाइमेट न्यूट्रल नाउ जो है ये लॉन्च हुआ था 2015 में लॉन्च हुआ था। This initiative was launch by the U N F triple C secretariat to increase the climate action by engaging non, देखो इतना टफ मत करो। 2015 में क्या हुआ था, सी ओ पी ट्वेंटी वन हुआ था, पेरिस एग्रीमेंट हुआ था, वहीं पर ये, ये साइन हुआ था क्लाइमेट न्यूट्रल नाउ, ठीक है, देख लीजिएगा।
चलिए दोस्तों आगे बढ़ते हैं और अब बात करेंगे आपसे ब्लू डार्ट। तो ब्लू डार्ट कंपनी मुंबई की है एंड शरद उपासनी इसके चेयरमैन है, ठीक है दोस्तों। अच्छा आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट इन्फॉर्मेशन करते हैं। देखो क्या लिखा है, Airtel payment bank partner with the Muthoot finance to offer gold loan on the Airtel Thanks application. दोस्तों आपको पता है कि मतलब एयरटेल पेमेंट बैंक या कोई भी पेमेंट बैंक लोन नहीं बांट सकता, लेकिन अब क्या किया जाए, कस्टमर तो हमारे पास आ रहे हैं, तो हम लोग करते क्या है, अगर हम पेमेंट बैंक हैं तो हम किसी न किसी बैंक से एग्रीमेंट कर लेते हैं। जैसे आपको याद होगा कुछ दिन पहले की बात है, फिनो पेमेंट बैंक ने सूर्योदय स्मॉल फाइनेंस बैंक से एग्रीमेंट साइन कर लिया था, आपको याद होगा मेरे ख्याल से, है ना। तो कहने का मतलब एयरटेल पेमेंट बैंक ने मुथूट फाइनेंस से एग्रीमेंट साइन कर लिया to offer gold loan on the Airtel Thanks application, यानी कि एयरटेल पेमेंट बैंक का जो एप्लीकेशन है थैंक्स, उस पर आपको लोन की सुविधा मिलेगी। लेकिन लोन कौन दे रहा है, मुथूट फाइनेंस दे रहा है। तो अगर आपके पास गोल्ड ज्वेलरी है, आप वर्चुअली इसको मतलब जो भी है, मतलब वर्चुअली नहीं, आप आके रखिए एयरटेल के पास, ये गोल्ड कहाँ चला जाएगा, मुथूट फाइनेंस के पास, और मुथूट फाइनेंस आपको इस पे लोन देगा, ठीक है। तो ये देख लीजिएगा आप लोग, ठीक। तो एयरटेल पेमेंट बैंक ने मुथूट फाइनेंस एग्रीमेंट साइन किया to offer gold loan on Airtel Thanks application. तो एयरटेल पेमेंट एप्लीकेशन बैंक ने पार्टनरशिप की है मुथूट फाइनेंस के साथ to offer gold loan through Airtel Thanks applications. नहीं, नियो बैंक नहीं है, पेमेंट बैंक है ये, ठीक है। चलिए, there will be non processing charge on the loan, कोई चार्ज वार्ज नहीं है आपके पास। Muthoot finance will provide up to 75% of the pledge gold value as a loan, यानी अगर आप 10 लाख रुपए तक का गोल्ड रखोगे तो मुथूट फाइनेंस आपको 7.5 लाख रुपीस तक का लोन देगा, ये देख लेना, ठीक दोस्तों। आगे बढ़ते हैं और अब बात करते हैं आपसे नेक्स्ट इन्फॉर्मेशन की। तो सिंपल भाषा में कि एयरटेल पेमेंट बैंक आपको अपने एप्लीकेशन पे आपको मुथूट फाइनेंस से गोल्ड लोन दिलवा रहा है, सिंपल केवल है। चलिए, तो Airtel payment bank establishment year 17 में हुआ इसका, न्यू दिल्ली इसका हेडक्वार्टर है, एमडी सीईओ अनुब्रत विश्वास जी हैं, ठीक है, ये याद कर लीजिएगा। आगे बढ़ते हैं गाइस, नेक्स्ट पॉइंट की बात करेंगे और यहाँ पर जो हमारा पॉइंट है वो है नेशनल न्यूज़ का। नेशनल न्यूज़ में हमारे पास कौन सी पहली इंफॉर्मेशन है, देखिए दोस्तों, तो ये भी पता ही होगा आप लोग को। तो Tata project won the bid to build the Jewar airport in the Uttar Pradesh, यानी यूपी का पांचवा international airport Jewar international airport, इसको बनाने के लिए जो प्रोजेक्ट जो बिड थी वो टाटा प्रोजेक्ट ने जीत लिया है, ठीक है। आइए पूरी इंफॉर्मेशन आपको दिखाते हैं, देखिए दोस्तों। तो Tata project won the bid to build the new airport at Jewar, bid to build the new airport at Jewar, ठीक है। क्या ये इंफॉर्मेशन देखिए दोस्तों यहाँ पे, तो Tata project beats, beats Shapoorji Pallonji group and the Larsen and Toubro for the contract. मतलब टाटा प्रोजेक्ट ने मतलब इन सब कंपनी को छोड़ दिया पीछे, यानी ये भी बिड में थी। The deal size was over rupees छह हजार करोड़ रुपए, और छह हजार करोड़ से ऊपर की डील साइन हुई है इनकी और स्टेट गवर्नमेंट के बीच में, ठीक है दोस्तों। देख लेना यहाँ पे, तो हम क्या बात कर रहे हैं, Tata project won the bid to build the Jewar international airport in Uttar Pradesh, ठीक है। आप देखिए यहाँ पे, तो Tata project won the bid to build the new airport at Jewar. और कहने का मतलब क्या है, टाटा प्रोजेक्ट ने मतलब जो इसकी बिटिंग होती है बैटिंग, उसमें शापूरजी पल्लोनजी और लार्सन और टर्बो हरा दिया है, और टोटल डील छः हज़ार करोड़ से थोड़ा अधिक की हुई है। ये इन्फॉर्मेशन पूरी आई दोस्तों, देखिए। अब यूपी पाँच एयरपोर्ट कौन कौन से हैं international? Chaudhary Charan Singh Lucknow, Kushinagar airport Kushinagar, Lal Bahadur Shastri Varanasi, Noida international airport Jewar and Ayodhya airport Ayodhya, और ये छठवां आपका हो गया, नहीं पाँच ही तो है, सॉरी, ठीक है, हाँ ये इसकी बनी तो ये इसकी बनी, ठीक है दोस्तों। चलो आगे बढ़ते हैं गाइस, नेक्स्ट पॉइंट, नेक्स्ट पॉइंट हमारे सामने देखिए, union minister Anurag Thakur ji launch nation wide fit India freedom rider rider cycle rally, ठीक है। तो नेशन वाइड देश भर के लेवल पे, तो केंद्रीय मंत्री अनुराग ठाकुर ने राष्ट्रव्यापी fit India freedom rider cycle rally का शुभारंभ किया, ठीक है दोस्तों। आइए पूरी इन्फॉर्मेशन दिखाते हैं आपको, देखिए। तो अनुराग ठाकुर जी की बात कर रहे हैं, union minister for youth and affairs and the sports, ठीक, has launch a nation wide fit India freedom rider cycle rally on world bicycle day which observe on third June from Major Dhyanchand stadium Delhi, ठीक है। तो इसका मतलब देखो दोस्तों यहाँ पे, तो अनुराग ठाकुर जी ने विश्व साइकिल विश्व साइकिल दिवस के मौके पर हमारे देश में nation wide fit India freedom rider cycle rally शुरू की है, ठीक है। तो ये ध्यान दीजिएगा। आगे बढ़ते हैं देखिए यहाँ पे, along with 750 young cyclist Anurag Thakur has also covered distance of 7.5 kilometre. तो मतलब 750 युवा साइकिल के साथ ये 7.5 किलोमीटर गए थे भाई, इतना लंबा गए थे ये, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। The main purpose is to accomplish the goal of the Fit India movement, the Khelo India movement, the Clean India movement and the Healthy India movement. इसका उद्देश्य है कि फिट इंडिया आंदोलन, खेलो इंडिया आंदोलन, स्वच्छ भारत आंदोलन और स्वच्छ भारत आंदोलन को लक्ष्य पूरा करने के लिए इसको मतलब हम कर रहे हैं, ठीक दोस्तों। आगे बढ़ते हैं। आ, तो ये थी इन्फॉर्मेशन। अब थोड़ा सा रिवीजन की बात करें हम यहाँ पे, देखिए Union Minister of Information and Broadcasting Anurag Singh Thakur has announced that world largest film restoration project with a budget of 363 crore rupees was awarded by the ministry. ठीक है, देख लीजिएगा। It was launch under the National Film Heritage Museum Mission, sorry it was launch under the National Film Heritage Mission. और करीब दो, दो हज़ार बाईस सौ फिल्म जो है इनको वापस रेस्टोरेशन किया जाएगा। ठीक है, देख लीजिएगा। तो अनुराग ठाकुर जी ने लॉन्च किया था विश्व का सबसे बड़ा फिल्म रेस्टोरेशन प्रोजेक्ट तीन सौ तीस करोड़ रुपए में, six, three six three crore रुपए में। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं दोस्तों। नेक्स्ट पॉइंट की बात करें, हालांकि ये इन्फॉर्मेशन देनी चाहिए थी मुझे स्टेट लेवल पे, लेकिन देख लीजिए। तो e stamp facility to be started by Punjab government instead of the paper stamp, यानी पंजाब में पेपर स्टैम्प की जगह पे अब ई स्टैम्प चलेगा। पंजाब में पेपर स्टैम्प की जगह पे ई स्टैम्प चलेगा। देखिए पूरी इन्फॉर्मेशन दोस्तों यहाँ पे। तो revenue minister of Punjab Brahm Shankar Jimpa ji has launched e stamp facility. ठीक है, देखिए the Punjab government is to establish the physical stamp paper in the in attempt to bring efficiency and check the preference of state revenue. इसका मतलब क्या है, पंजाब सरकार को दक्षता लाने और राज्य के राजस्व की चोरी की जांच करने के प्रयास में भौतिक स्टैम्प पेपर की शुरुआत करना है। अच्छा, तो मतलब कहने का मतलब क्या है कि मतलब जो स्टेट में लोग चोरी वोरी करते हैं वो इससे फंस जाएंगे थोड़ा सा। ठीक है, आगे देखिए क्या बोला गया, it is applicable only to a value of rupees twenty thousand and will pay a commission of two percent to the stamp vendors. तो ये केवल बीस हजार रुपए से अधिक के लोगों के लिए है, और यह जो स्टैम्प विक्रेता जो दो सौ दो परसेंट कमीशन देते हैं उनके लिए केवल ये ई स्टैम्प फैसिलिटी पंजाब में शुरू हुई है। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं दोस्तों। Next point, Punjab capital Chandigarh, chief minister Ravishankar Jha and governor Banwarilal Purohit ji यहाँ के हैं। ठीक है, चलिए दोस्तों आगे बढ़ते हैं, ये अच्छा पॉइंट है। यूनियन हेल्थ मिनिस्ट्री लॉन्च हर घर दोस्त दस्तक कैंपेन 2.0। तो यूनियन हेल्थ मिनिस्ट्री ने हर घर दस्तक कैंपेन 2.0 लॉन्च किया। इसका मतलब क्या होता है, इसका मतलब होता है कि आपके घर पर लोग आएंगे और कोविड नाइन्टीन वाला लगा देंगे टीका। ठीक है, आपको देखिए देखिए दोस्तों, तो यूनियन हेल्थ मिनिस्ट्री की बात कर रहे हैं, इन्होंने दो मंथ लगा लंबा हर घर दर्श-, दस्तक कैंपेन 2.0 लॉन्च किया है ऑन जनवरी 1 2022। ठीक, अब देखिए दोस्तों, this objective of this campaign is to achieve optimal coverage of the COVID vaccination among all eligible beneficiaries and accelerate the pace of the vaccination. इसका मतलब है घर घर जाइए और जो लोग कोविड नाइन्टीन को लेकर, वैक्सीन को लेकर एलिजिबल हैं उनको पकड़िए और टीका लगाइए। ठीक है, ये है। तो हर घर दस्तक 2.0 कैंपेन की हम बात कर रहे हैं दोस्तों। पहली बार ये कैंपेन नवंबर 21 में मोदी जी ने लॉन्च किया था, अब 2.0 आ चुका है हमारे सामने। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं गाइस, नेक्स्ट पॉइंट की बात करते हैं about the union health ministry. Mansukh L Mandaviya is the union minister and Bharti Pawar is the minister of state. Union health ministry की बात दोस्तों मैं यहाँ पे कर रहा हूँ, ठीक है। आगे बढ़े, स्पोर्ट्स की बात करते हैं। स्पोर्ट्स में हम लोग बात करेंगे अपने खेलो इंडिया यूनिवर्सिटी गेम्स की, ठीक, यूथ गेम्स, सॉरी यूथ गेम्स की। तो Kajol Sargar become the first gold medallist of the Khelo India youth games 2021, ठीक है, जो कि आपका पंचकुला हरियाणा में हो रहा है, ठीक है। देखिए दोस्तों, 16 साल की हैं काजोल सरगर, ये became the first gold medallist in the Khelo India youth games 21 on 5 June 2022, ठीक। ये महाराष्ट्र से बिलोंग करती हैं, तो इन्होंने महाराष्ट्र के लिए वेट लिफ्टिंग में गोल्ड मेडल जीता। She has lifted total 113 KG in the women's 40 KG category. तो 40 केजी कैटेगरी में ये खेली थी वेट लिफ्टिंग में और ये पहली गोल्ड मेडल मेडलिस्ट बन गई है, इसे याद रखिएगा खेलो इंडिया यूथ गेम्स के, ठीक है। महाराष्ट्र के लिए जीता इन्होंने, ठीक है, याद रखना दोस्तों। आगे बढ़ते हैं, अवार्ड्स एंड ऑनर्स की बात करते हैं। नेक्स्ट पॉइंट की बात करते हैं यहाँ पे IIFA award 2022 full winner list, Vicky Kaushal and Kriti Sanon win big, Shershaah awarded best pictures, ठीक है। तो इस बार का आईफा 2022 अवार्ड कहाँ पर हुआ था, कहाँ पर हुआ था, देखिए यहाँ पे दोस्तों, अबू धाबी में हुआ था ये, ठीक है। तो देखो 22वां एडिशन था इस बार, तो inter-, international Indian film academy 22वां edition, international Indian film academy 22वां edition award was held in the Abu Dhabi on Saturday 4 June, ठीक है दोस्तों। 22वां एडिशन था इंटरनेशनल इंडियन फिल्म एकेडमी का और ये अबू धाबी में हुआ दोस्तों, ठीक है। आगे बढ़िए, Vicky Kaushal and the Kriti Sanon took home the best actor and the best actress trophies for their performance in the Sardar Udham Singh and the Mimi respectively. तो विक्की कौशल को मिला है बेस्ट एक्टर का award for the movie Sardar Udham Singh and Kriti Sanon को मिला है बेस्ट एक्ट्रेस का अवार्ड फॉर द मिमी। अच्छी मूवी थी मिमी भी, ठीक है, ये देख लीजिए दोस्तों। आगे बढ़ते हैं, तो पूरे हम लिस्ट की बात कर लें। बेस्ट पिक्चर शेरशाह को मिला है, बेस्ट डायरेक्टर विष्णु वर्धन को मिला है for the Shershaah, best actor in the leading role Vicky Kaushal Sardar Udham Singh, best actress in a leading role Kriti Sanon Miami, अरे सॉरी मिमी, सॉरी यानी मिमी, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, best actor in a supporting role Pankaj Tripathi Ludo, बढ़िया रोल है इसमें इसका। Best actress in a supporting role Sai Tamhankar Mimi के लिए मिला है इनको, ठीक है। Best debut male Ahan Shetty Tadap and best debut female Shravani Wagh Bunty और द बबली 2, ठीक है। Best playback singer male Jubin Nautiyal Raata Lambia Shershaah के लिए, ठीक है। चलिए, और बेस्ट प्लेबैक सिंगर फीमेल तो आशीष कौर को मिला है, राता लंबिया के लिए मिला, ठीक है। बेस्ट लिरिक्स की बात करें तो कसूर मुनीर फॉर लहरा दो एटी थ्री, अच्छा लहरा दो, ठीक है, उसके लिए।
सर इस लिस्ट में सलमान खान नहीं है, इस लिस्ट में तो हम भी नहीं है भाई, इसमें तो हम भी नहीं है, सलमान खान की बात तुम लोग कर रहे हो। चलो आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट पॉइंट की बात करते हैं। फेस्टिवल और फेयर, मतलब फेस्टिवल बात करेंगे दोस्तों यहाँ पे। देखो पहली इंफॉर्मेशन, तो Himachal Pradesh chief minister inaugurate Kangra valley festival. ये फेस्टिवल इस बार इंपॉर्टेंट है क्योंकि इसमें दस साल के बाद ये फेस्टिवल हो रहा है, तो इसलिए ये इंपॉर्टेंट है, ठीक है। ठीक है, देखिए तो हिमाचल प्रदेश चीफ मिनिस्टर ने कांगड़ा वैली फेस्टिवल का इनॉग्रेशन किया, दस साल बाद ही हो रहा है दोस्तों, ध्यान देना। तो हिमाचल प्रदेश के चीफ मिनिस्टर जयराम ठाकुर ने इनॉग्रेट किया है Kangra valley summer festival 2022 in Dharamshala. Kangra valley, हाँ, दस साल बाद ही हो रहा है धर्मशाला में। The, this festival is organized to fam-, familiarize tourists arriving in the, कहने का मतलब क्या है, ये उत्सव गर्मियों के दौरान राज्य में आने वाले पर्यटकों का हिमाचल प्रदेश का कल्चर क्या है और इनकी परंपरा क्या है, ट्रेडिशन क्या है, उनसे परिचित कराने के लिए एक फेस्टिवल होता है, ठीक है। कांगड़ा याद रखिएगा। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट पॉइंट दोस्तों। थ्री डे उत्कर्ष महोत्सव ये कहाँ पर हुआ था? सेंट्रल संस्कृत यूनिवर्सिटी दिल्ली में हुआ था। मणिपुर में चौथा एडिशन हुआ था state level Shirui lily festival का, ठीक है, ये भी मैंने पढ़ाया आपको। और देखिए जितेंद्र सिंह ने इनॉग्रेट किया था भारत का पहला लेवेंडर फेस्टिवल, कहाँ पे? तो भदेरवाड़ जम्मू कश्मीर में, ठीक है, ये सब आपको याद रखना है। चलिए आगे बढ़ते हैं, डिफेंस की बात करेंगे दोस्तों। डिफेंस में दसवां एडिशन, दसवां एडिशन इंडिया बांग्लादेश का joint military exercise Sampriti ten begin in the Bangladesh, Sampriti X begin in the Bangladesh. पूरी इंफॉर्मेशन देखिए दोस्तों यहाँ पे। तो joint military training exercise, exercise Sampriti X is being conducted by the India and the Bangladesh at the कहाँ पे, Jessore military station in the Bangladesh from five to sixteen June दो हज़ार बाईस। तो भारत और श्रीलंका के बीच में हमारी आर्मी का एक डिफेंस एक्सरसाइज होता है, नाम है संप्रीति, और इस बार दूसरा एडिशन है। तो ये कहाँ पर होगा? ये आपका होगा कहाँ पर? ये आपका होगा Jessore military station in Bangladesh. Bharat की तरफ से क्या है? तो <laughs> ठीक है, तो भारत की तरफ से डोगरा रेजिमेंट ने इसमें पार्टिसिपेट किया है, डोगरा रेजिमेंट ने, ठीक है, डोगरा ने, भारत की तरफ से डोगरा रेजिमेंट ने इसमें पार्टिसिपेट किया, ठीक है, याद रख लीजिएगा। आगे बढ़ते हैं दोस्तों, रीजन पॉइंट, अभी चौथा एडिशन हुआ था, Indian navy Bangladesh navy coordinated patrol corporate, और ये कहाँ पर? नॉर्दर्न बे ऑफ बंगाल में हुआ था, ठीक है। तीसरा एडिशन बांग्लादेश और नेवी और, और ये इंडियन नेवी बोंगो सागर, ये कहाँ पर हुआ था? पोर्ट मोंगला बांग्लादेश में ही हुआ था, ठीक है, इसे भी याद रख लीजिएगा दोस्तों। आगे बढ़ते हैं, डेज की बात करते हैं।
देखिए पाँच जून को international day for the fight against illegal unreported and unregulated fishing, ये पाँच जून को हम मनाते हैं, ठीक है। देखिए दोस्तों, तो पाँच जून को international day for the fight against illegal unreported and unregulated fishing celebrate करते हैं। और ये स्टार्ट हुआ है सितंबर दिसंबर से, द यूएन जनरल असेंबली ने किया था ये शुरू, ठीक है। चलिए, हम ब्लॉक करने का अधिकार हमारे पास नहीं है बेटा, आप लोग मत ध्यान दो ना, आप लोग मत ध्यान दो, तुम ध्यान क्यों दे रहे हो इस पर। दोस्तों ये था हमारा आज का सीए current affairs, ये मेरी प्रोफाइल है। लेकिन उसके पहले दोस्तों देखिए, तो बैंक एग्जाम का सबसे बड़ा, अ, वेबिनार आरआरबी पीओ और क्लरिकल का वैकेंसी आ चुका है। आपके माइंड में काफ़ी सारे डाउट्स होंगे दोस्तों। तो आठ मई को, आठ मई को हमारा एक वेबिनार है नौ बजे, और इसमें आप लोग ले लीजिए एनरोलमेंट। आपके क्वेश्चन का आंसर सारा यहाँ पर मिलेगा आपको, ठीक है। एनरोलमेंट करना है अभी, तो डिस्क्रिप्शन में लिंक पड़ी है, अभी जाओ लाइव और एनरोल कर लो सब लोग, अभी कर लो। नौ बजे, रात के नौ बजे आठ तारीख को हम आपसे मिलने वाले वेबिनार में, और आपके सारे क्वेश्चन के आंसर हम करने वाले हैं अनअकैडमी स्पेशल पे, ठीक है। ये कर लीजिए दोस्तों फटाफट। और अगर हम बात करें तो अनअकैडमी को ज्वाइन करने का मन है, कर लीजिए। अब तो एग्जाम की डेट भी आ गई वैकेंसीज आपकी। टॉप एजुकेटर्स आपको पढ़ाते हैं अनअकैडमी के, मैं भी हूँ इसमें कि नहीं पता नहीं, मैं अच्छा यहाँ हूँ तो मैं, हाँ ठीक है भाई, मैं भी हूँ टॉप एजुकेटर्स में, देख लो तो पढ़ते हो मुझसे, ठीक है। इसमें नाम मेरा है, हाँ बिल्कुल नाम इसमें मेरा होगा, देखें जरा, अच्छा यहाँ पे है नाम, ठीक है। तो भैया आप पढ़ सकते हो हम लोगों से, ठीक है। हमारे बैचेस कॉन्टिन्यूस लाइव आते हैं और स्ट्रेंथन, हाँ कल से आपका शाम को पाँच बजे नया बैच शुरू हो रहा है current affairs का, आपको याद होगा मैंने बताया था मई मंथ से हम स्टार्ट कर रहे हैं यहाँ पे, ठीक है। तो जो बच्चे ग्रामीण बैंक की तैयारी कर रहे हैं, एक क्लास तो मुझे आपको और देनी पड़ेगी शाम को पाँच बजे वाली, अगर आपको अच्छे नंबर चाहिए तो, ठीक है दोस्तों। और अगर हम बात करें अनअकैडमी पे टेस्ट सीरीज आपको मिल रही है दोस्तों, है। अच्छा, आस्क ए डाउट फीचर, ये बड़ा अच्छा फीचर है अनअकैडमी का। अगर आप अपने ड्यूरिंग द लाइव क्लास अगर आप अपने टीचर से क्वेश्चन पूछ नहीं पाते हो या आप रिवाइज करते हो, नए डाउट आ जाते हैं आपको, तो उस डाउट का स्क्रीनशॉट लीजिए, अनअकैडमी के एप्लीकेशन पे या वेब पर जाइए, और जहां पर दोस्तों आपको डाउट अपलोड करना होता है, ask up to three doubt at a go, you can post two additional doubts while waiting for your solution, simply click crop and submit your doubts, ठीक है दोस्तों। फीस की बात कर लें यहाँ पे, तो अगर आप अनअकैडमी प्लस ज्वाइन करते हो हमारा, तो चौबीस मंथ का जो प्रोग्राम आ रहा है वो आठ हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये का है और बारह मंथ का सात हज़ार चार सौ निन्यानवे रुपये का है। हमारा कोड लगाइए A V P one zero, जिससे आपको टेन परसेंट का डिस्काउंट मिल जाएगा, आप डिस्काउंट ले लीजिएगा। और अगर आप आइकॉनिक ज्वाइन करते हो तो हमारी फीस कितनी है, चौबीस महीने की दस हज़ार चार सौ नाइन्टी नाइन, बारह मंथ की एट ट्रिपल नाइन। यहाँ भी आपको टेन परसेंट डिस्काउंट मिल जाएगा हमारे कोड से, ठीक है।
चलिए दोस्तों थैंक यू सो मच, अपना ख्याल रखिए। आरआरबी के लिए, आईडीबीआई के लिए आपको वीडियो मिल जाएगी, मैंने बोला आपसे ना, परेशान मत होइए। मई मंथ का नेक्स्ट वीक से हम शुरू कर देंगे, अभी मैं घर पर हूँ, ठीक है। थैंक यू सो मच दोस्तों, अपना ख्याल रखिए। Thank you, like the session and subscribe the channel. Thank you so much दोस्तों, अपना ख्याल रखिएगा।